पहेली का जवाब कोई पुद्धिमान ही दे सकता है वो क्या है जिसे हम हमेशा काटते रहते हैं मगर कभी उसके टुकड़े नहीं कर सकते सोचो सोचो जल्दी सोचो और कमेंट बाक्स में लिखें इसका सही जवाब है समय अगर आपका जवाब यहीं था तो आप सही है और इसी तरह कि मज़़दार पहेलियों को जानने के लिए चैनल को लाइक शेर और सबस्क्राइब करें इस पहेली का अर्थ तो कोई बुद्धिमान वेक्ती ही बता सकता है एक राजा की गजब है रानी दूम के रास्ते वो पीती है पानी बताओ कौन है वो सोचो सोचो अंसर आने से पहले बताओ क्या है वो और इसका सही जवाब है दीपक दीया जो हम जलाते हैं और आपका भी अगर यही जवाब था तो आप जीदें हाँ जरूर सब्सक्राइब करके जाएं लाइक शेयर भी करें तो निवाब सरीर है इसका लंबा लंबा मुख है कुछ-कुछ गोरा पेट में जिसके है काली डंडी नाम लिखे है वो मेरा इफ यू नो प्लीज लेट मी नो इसका सही जवाब है टैंसिल जिससे हम लिखते हैं अगर आपका भी यही था तो आप भी सही हैं जीब नहीं है फिर भी बोले पैर नहीं है पर जंग में डोले राजा रंक सभी को भाता जब आता है खुसिया लाता समझ गए तो जल्दी से कॉमेंट में लिखो अंसर आने वाला है क्यों पैसा पैसा करती है तू पैसे पे क्यों मरती है इसका सही जवाब है रुपिया मनी माल पगरी में भी गगरी में भी और तुम्हारी नगरी में भी और कच्चा खाओ, पक्का खाओ, सीस्ब मेरा तेल लगाओ अगर भूज गया है तो आंसर को जल्दी से कॉमेंट बॉक्स पे लिखे और आपके सामने ये आंसर पैस होने वाला है इसका आंसर है नारियल, समझे दो अंगुल की है सडक, उस पर रेल चले बे धड़क लोगों के है काम आती, समय पड़े तो खाक बनाती बताओ कौन है, अंसर आने वाला है जल्दी से बताओ कॉमेंट करके जब तक आंसर आता है तक तक प्लीज चैनल को सबस्क्राइब कर ले इसका आंसर है माचिस, माचिस जो दुनिया को चला दे जिन्दगी की कठनाईयों से फाग जाना बहुत ही आसान होता है जिन्दगी में हर कठनी एक इंतिहान होता है डरने वाले को नहीं मिलता कच जिन्दगी में और लने वालों के कदमों में सारा जहान होता है फल नहीं पर फल कहाऊं नमक मिर्ची के संग सुहाऊं खाने वाले की सेहत बढ़ाऊं और सीता मैया की याद दिलाऊं बताओं कौन हूं मैं अरे बोल बोल कौन हूं मैं आंसर आने वाला है जल्दी से कॉमेंट करके बताएं और इसका सही आंसर है सीता फल जिसको हम लोग स्वरीफा भी बोलते हैं अगर आपका भी जवाब यही था तो आप भी बीट गए सही हैं टैने जो चाहती दुनिया है वो मुझसे नहीं होगा समझ़टा कोई ख्वाब के बतले हरगिस नहीं होगा यह इनायत गजब की यह बला की महरबानी मेरी खैरियत के पूछी किसी और की जवादी तेरे ख्याल से खुद को छुपा की देखा है दिलो नजर को रुला रुला की देखा है तू नहीं तो कुछ भी नहीं है तेरी कसम मैंने कुछ पल तुझे धुला की देखा आज मेरे पास गला है पर सिर नहीं मेरे बाजू है पर हात नहीं तो इस पहली का अर्थ पताईए कौन हूँ मैं अगर समझे हैं तो जल्दी से कॉमेंट करके बताईए वरना अंसर तो आने वाला ही है और इसका सही अंसर है शर्ट शर्ट जो हम पहनते हैं अगर आपका भी यही था तो आपी सही है दल्ने मौत बदल जाओ वक्त के साथ या फिर वक्त बदलना सीखो मजबूरियों को मत को सो हर हाल में चलना सीखो झाल में चलना सीखो झाल में चलना सीखो